सो यामा कमपनी ने अपनी R15 वर्जन 4 में एक नया कलर ओप्शन देकर ओफिसली हमारे इंडियन मार्केट पे लॉंच कर चुकी है जिसका प्राइस दोस्तो लगबग आप लोग को एक लाग पचासी जार नौ सो रुपए एक सोरूम देखने को मिलता है तो यहाँ पर आप लोग को R15 वर्जन 4 में जो है अब एक और नया कलर ओप्शन का मिलने वाला है ओप्शन जो की है ये वाइट कलर तो आप लोग बताएं दोस्तो की आप लोग को ये वाइट कलर कैसा लग रहा है नीचे कौन बॉक्स पे जरूर लिखेगा बाकी बात करीज आप लिखवा देखने को मिलेगा जोकी ब्लैक कलर में इसके अलावा सबसे एक ट्रेक्टिव जो इस वाइक में लग रहा है दोस्तों वह लग रहा है इस बाइक का फ्रंट पे यहां पर आपनों को आप लोगों को आप संदेखने को मिल रहां वाकि पहले जो फीचरेस आप लोगों को अभी देखने को मिल रहा है जैसे कि फुली डिजीटल मीटर कंसोल, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, प्रोजेक्टर, LED हेटलेम, इसके अलावा गाड़ी पर जो है दोस्तों आप लोगो डूवल डिस्प्रेक के साथ डूवल चैनल ABS भी देखने को मिल रहा है, सस्पंसन के बारे में तो बताय दिया जो क इस वाइट कलर को यामा कंपनी ने लॉंच तो कर दिया है, बट काफी सारे जगहां पे ये वाइट कलर अभिलेबल नहीं हुआ है, जो कि आने वाले एक से दो हपते में ये भी वाइट कलर आप लोग को आपकी नजदी की यामा सोरू में भी देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग बताएं दोस्तों कि आप लोग को पहले जो कलर अप्शन मिलते थे, उन कलर अप्शन के मुकाबले ये आप लोग को कैसा लग रहा है, नीचे को इन बॉक्स पे जरूर लिखेगा, तो इस वीडियो को भी दोस्तों हम लोग फिलाल एंड करते हैं, तो वीडियो